सो डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास क्या है, लेंसेज को अभी डिटेल में ग्राफ वाइज पढ़ना है, तो थोड़ा टेंथ का अपन रिपीट कर लेते हैं। बच्चों लोग, फर्स्ट जो लेंस है वो सबको पता है कॉन्वेक्स होता है, और सेकंड वाले का नाम क्या होता है, कॉन्केव। कई सारी बुक्स में कॉन्वेक्स को ना जनरली ये लोग कन्वर्जिंग नेचर से बोलते हैं और इसको बोला जाता है डाइवर्जिंग नेचर से। ऐसा इसलिए करते हैं ना बच्चे लोग कि कभी आप देखो कि कोई पैरेलल रे आती है ना, तो ये इसको क्या करेगा, कन्वर्ज कर देगा फोकस पे, जस्ट लाइक दिस, और यहाँ से कोई रे आता है तो इसको डाइवर्ज कर देगा। ये सब मैं तब लिख रहा हूँ बच्चों जब बाहर एन वन की वैल्यू एयर हो और अंदर एन टू की वैल्यू बच्चों एन हो। सिमिलरली फॉर दिस, बाहर एन वन की वैल्यू वन है और अंदर बच्चों एन टू की वैल्यू एन है। ये बेसिक सी बात है। अगर अपन ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज कर देंगे ना तो यहाँ पे बहुत चेंजेस आने लग जाएंगे जो अपन को नहीं चाहते हैं अभी फ़िलहाल। हम ये चाहेंगे कि इनके ना UV Graph पूछे जाते हैं बच्चों। हमारा मेन फोकस आज के लेक्चर का क्या रहेगा, UV Graph बना ले अपन इन दोनों के। कोई परेशानी वाली बात? तो ग्राफ बनाने के पहले बच्चों आपको इसका ऑब्जेक्ट और इमेज का रे डायग्राम पता होना चाहिए। You must understand how to draw the ray diagrams. और लकीली हम लोगों ने टेंथ क्लास में खूब मज़े से बना रखे हैं रे डायग्राम्स। तो दो तीन रूल्स होते हैं वो मैं लिख देता हूँ और उसको देख देख के आप बता देना मुझे क्या होता है। सो, अगर अपन स्ट्रिक्टली रूल्स के बारे में बात करें कि रे कैसा बिहेव करता है बच्चों, हम स्ट्रिक्टली अभी किसको बात कर रहे हैं, थिन लेंसेज के बारे में बात कर रहे हैं। सो, अगर आप किसी भी लेंस को देखते हो, बीट कॉन्केव और कॉन्वेक्स, है ना, तो मैंने अभी कॉन्वेक्स बना रखे हैं तीन अपने पास, ठीक है। दिख रहे होंगे बच्चों आप सभी लोगों को, हाँ या ना स्टूडेंट्स? तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखो कि इन सबके पास एक एक्सिस होता है, principal axis, just like this. First वाला देखो, सेकंड वाला देखो, ये थर्ड वाले को देखो। इस एक्सिस पर एक रूल चलता है, अगर कोई रे पैरेलल आएगा तो बच्चे लोग वो फोकस से निकल जाएगा। कोई रे अगर ऑप्टिकल सेंटर से जाता है तो बच्चों वो वैसे का वैसे निकल जाता है विदाउट एनी डेविएशन। और अगर कोई रे फोकस से ड्रॉप होता है तो बच्चों वो पैरेलल हो जाता है। इतना अपने को लॉजिक समझना है, इससे ज़्यादा ना ज़रूरत है ना अपन को सोचना है। जो सेंटर वाले पॉइंट है उनको अपन बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। क्या बोलते हैं बच्चा लोग? Optical centre. थोड़ा लगेगा अपन टेंथ क्लास में आ गए, फ्लैश में चले जाएंगे, लेकिन मेन जो आउटपुट है क्लास का वो क्या है, ग्राफ बनाना आना चाहिए। The same thing strictly applicable for concave lenses also. देखो यहाँ पे ये तुम्हारा कॉन्केव लेंस है, सेकेंड टाइम भी क्या हो जाएगा, कॉन्केव लेंस हो जाएगा, और थर्ड टाइम भी क्या है हमना हमारा कॉन्केव लेंस है। बच्चों समझ में आया यहाँ तक? It must be having some principal axis with a optical centre. Doubt तो नहीं है यहाँ तक बच्चों? हेलो। तो बच्चों अगर यहाँ ऐसा करे कोई रे अगर पैरेलल भेजे तो लगेगा ऐसा कि फोकस पे बैठ के उस किसी ने उसको फायर कर दिया है और वो डाइवर्ज जाएगी। बच्चों सेंटर से जाने वाली रे का हम कुछ नहीं कर सकते और आप भी कुछ नहीं कर सकते, तो क्या हो जाएगा वो सीधे ऐसे, एक सेकेंड गलत बन गया, सीधे ऐसे निकल जाएगा। Is this clear?
One more thing, last वाले को देखो, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई रे ऐसे गिर रहा हो जिसका इंटेंशन हो फोकस पे जाना, क्या होना बच्चों, फोकस पे जाना, तो ये इसको उसके पास से डाइवर्ज कर देगा। लुक एट माई पॉइंटर बच्चों, ये पैरेलल हो जाएगा। These, these three rules basically are the simplest rules जिसको यूज़ करके मैं क्या करूँगा, अब रेस का डायग्राम बना लूँगा, जो मैं जानता हूँ कि ऑलरेडी आप जानते हो। ठीक है, तो पहले तो एक अंडरस्टैंडिंग बनाते हैं दिमाग के अंदर कि क्या करना चाहिए अपन को। यहाँ देखो बच्चों, सर के पास क्या है, फिलहाल फिलहाल के लिए अपन, अ, एक Convex Lens को पढ़ रहे हैं। Convex Lens का क्या एक बेनिफिट होता है वो मैं आपको बताता हूँ, ये क्लियर होना चाहिए अपन को। ठीक, समझ आ गए यहाँ तक बच्चों? Hello, this is optical centre. एक एंड पे फोकस होता है बच्चा लोग, एक एंड पे सेकंड फोकस होता है। सेकंड ये थिन लेंसेज के बारे में बात करूँ ना तो ये टू एफ की वैल्यू को अपन सी से कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे भी एक फोकस होता है बच्चों और एक साइड पे टू एफ होता है। जिस साइड से रे आता है उसकी दूसरी साइड पे अपन को फोकस मिलने लग जाता है, बिकॉज वो बन जाता है प्रिंसिपल फोकस उस कंडीशन के लिए। तो आप देखो सर क्या करने जा रहे हैं अब। सर के पास एक ऑब्जेक्ट है, देखो ऑब्जेक्ट क्या है बच्चों, ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे हो सकता है। कहाँ हो सकता है? इन्फानाइट पे। तो इमेज कहाँ बनेगी बोलो बच्चों लोग, इमेज कहाँ बनेगी? फोकस पे, right. This should be the path of incident ray, clear. अब अगर आप टू एफ के पीछे इसी ऑब्जेक्ट को लेकर आ जाओगे तो क्या होगा? तो बोलोगे सर ये पहला डायग्राम होगा या दूसरा डायग्राम होगा। किसी को याद है टेंथ क्लास की बातें? इफ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड, बोलो object is placed beyond two F, then image will be formed between, between F and two F. याद आया अभी? मतलब इमेज ऐसे ऐसे चल के आती है, इमेज आपकी बच्चों ऑब्जेक्ट से ऐसे दूर की तरफ जा रही होगी, तो ये आपकी इमेज का पाथ हो जाएगा और ये आपके पास इंसिडेंट ऑब्जेक्ट का पाथ हो जाएगा। एक बात और बच्चों, ये जो इमेजेस बन रहे हैं ये कैसे बनेंगे आपके? तो बोलोगे सर जी इमेज तो बढ़िया वाले बन रहे हैं, तो इनका नाम हो जाएगा रियल भी है और यहाँ पे क्या लिखा है, इन्वर्टेड भी लिखा है। एक बात और बच्चों, जब भी आप यहाँ पे यू को कैलकुलेट करोगे ना तो ऑप्टिकल सेंटर से you count होगा नेगेटिव में और जो we count होगा बच्चों, we count होगा पॉजिटिव में। तो कहने का मतलब है अगर नेगेटिव का यू है और वी पॉजिटिव का है, it will help you in drawing the graph. चलो मुझे बताओ, अगर ऑब्जेक्ट को टू एफ पे ला देंगे तो इमेज कहाँ बनती है? किसी को आइडिया है? तो बोलेगा सर जी पढ़ा हुआ है अपन ने टेंथ में, बराबर साइज की बन जाती है और वैसे का वैसे दिखाई देता है। अगर मैं ऑब्जेक्ट को और पास लेकर आऊँ तो इमेज थोड़ी एनलार्ज बन जाती है इस तरह से। अगर मैं ऑब्जेक्ट को बच्चों फोकस पे ला के रख दूँ तो क्या बोलोगे?
इमेज कहाँ बन जाएगा? इन्फिनिटी पे। और अगर सबसे बेसिक जो सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है, आगे चल के इंस्ट्रूमेंट में काम आएगा बच्चों, हम इसको स्पेशल पॉइंट पर रखने जा रहे हैं। We are bringing the object between optical centre and focus. इस कंडीशन में एक अलग केस में वर्चुअल इमेज बनती है जो पीछे की तरफ बच्चों ऐसे बड़ी सी इमेज बन जाएगी। This is the image I am talking about. और आगे जो टॉपिक कनेक्टेड पढ़ाऊंगा आपको, सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप, यही वाला केस फॉलो करेंगे। ऐसा इसलिए कि जो ह्यूमन आई होगी वो लेंस के एक तरफ हो जाएंगी और ऑब्जेक्ट और इमेज बच्चों एक तरफ हो जाएगा। अपन नहीं बचपन में वो लेंस यूज़ करते थे, ज्योमेट्री बॉक्स में निकलता था, जिसमें एक को देखेंगे तो बड़ा सा ही दिखता था, याद करो। तो वो जो इमेज मिल रही होती है ना बच्चों, वर्चुअल मिल रही होती है, वर्चुअल भी मिल रही होती है और इरेक्ट भी मिल रही होती है। मतलब जैसा ऑब्जेक्ट है ऊपर की तरफ वैसी इमेज ही बनेगी। तो आपको जो, जो क्लूज आपको याद रखने हैं टेंथ क्लास के रिवीजन से, वो ये कि जो इमेज जो बनेगी बच्चा लोग वो वर्चुअल बनेगी और साथ ही साथ इरेक्ट बनेगी। मैं फटाफट इनके डायग्राम्स कंप्लीट करता हूँ, रे डायग्राम, और अपन को आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ग्राफ कैसे स्टडी करना है वो उस पर आ जाएंगे अपन। पहले इस पेज पर देख लो, समझ में आ गया क्या सब कुछ बच्चे लोग? Most of the time object एक तरफ है, इमेज एक तरफ है, राइट। तो मतलब कौन सा केस होगा ये? रियल इन्वर्टेड वाला केस होगा। ये बेसिक बेसिक वन वन मार्क के एमसीक्यूज में या रीजनिंग क्वेश्चन में आ जाता है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट ये ग्रीन से बना हुआ है बच्चों। ऑब्जेक्ट को देखो और इमेज को देखो, उसी साइड बनी हुई है। Am I clear to everybody? So students let's quickly discuss convex lens कैसे काम करता है, ठीक है। इस लेंस के साथ एक पक्की बात है कि ये कन्वर्जिंग है, इसका फोकल लेंथ बच्चों प्लस होता है। न्यूमेरिकल सॉल्व करो तो हमेशा याद रखना है फोकल लेंथ प्लस मानकर मुझे सॉल्व करना है। फर्स्ट केस में ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे रखा है, मतलब बिल्कुल सीधी सच्ची बात है कि ऑब्जेक्ट कैसा लेकर आऊँगा मैं। ऑब्जेक्ट बच्चों ये इस तरह से आएगा, ये पैरेलल रेज लेकर आएगा, और पैरेलल रेज कहाँ से निकल के जाती हैं दुनिया जानती है, फोकस से जाती है। तो फिर से मैं एक और रे लेकर आऊँगा और मैं आप लोगों से बोलूँगा बच्चा लोग ये फोकस से रेज जा रही है। कोई परेशानी वाली बात तो बोलोगे सर इसके बारे में कैसा बोल सकते हैं, तो इमेज कहाँ बनेगा बोलो, फटाफट बोलो राइट साइड में बच्चों इमेज कहाँ बन रहा है? इमेज बन रहा है बच्चे लोग फोकस पे, और इमेज हाईली डिमिनिश बनता है। ये टेंथ क्लास का चार्ट बनता जा रहा है, आप लोग बस ये इस पर ध्यान दो कि इसका ग्राफ कैसे बनेगा। तो ये है बच्चों हमारे पास हाईली डिमिनिश्ड, और पक्की बात है कि ये रियली में रेस कन्वर्ज कर रहे हैं। देखो एक्चुअल में टकरा रहे हैं ना वहाँ पे। आप भी कभी वो कंपास जो बॉक्स आता है छोटे बच्चों का, उसमें वो लेंस लगा होता है, तो उसको लेके अपन पेपर पर रखेंगे सनलाइट में, तो अपन पेपर जला के अपने आप को मिस्टर इंडिया समझते थे, है ना, जादू किया हम लोगों ने। वही वाली बात है, हाईली डिमिनिश्ड है और रियल में वो रेज वहाँ कन्वर्ज होती हैं। तो रियल एंड क्या बन जाएगा बच्चे लोग, इन्वर्टेड इमेज बन जाएगी। मेडिकल साइंस में इसको आइज वाइज वगैरह के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे वो लेज़र से एक जगह पे इसको कन्वर्ट किया जाता है बच्चों, ठीक है। बियॉन्ड टू एफ के बारे में बात करूंगा तो सर के पास जो ऑब्जेक्ट है वो टू एफ के पीछे रखा हुआ है, दिख रहा होगा सभी को, यहाँ पे बना हुआ है ए और यहाँ बना हुआ है बी। सभी जानते हैं सर क्या करने जा रहा है।
एक रे पैरेलल आएगी तो कहाँ से जाना चाहिए उसको बच्चों, फोकस से। और एक रे कहाँ से जाएगी बच्चों, ऑप्टिकल सेंटर से निकल कर जा रही होगी इस तरह से। तो आप सब देखो इमेज कहाँ बन रहा है, है किसी को आइडिया? इमेज बन रहा है बिटवीन एफ एंड टू एफ। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, बोलो, अरे बोलो भाई, बिटवीन एफ एंड टू एफ। और आपको पलटू इमेज दिखाई दे रही होगी बच्चों, ये वाला पॉइंट ए डैश होगा और ये वाला पॉइंट बी डैश होगा। तो आप कह सकते हो सर जी यहाँ पर रियल बन रहा है और क्या बन रहा है, इन्वर्टेड बन रहा है। ठीक है, हल्का छोटा मिलता है तो डिमिनिश लिख देंगे बस। ठीक है, मैं समझता हूँ ये टेंथ से पढ़ के आ रहा है, रिकॉल हो रहा है बस पाँच मिनट में। यहाँ तक का क्लियर है? तो बच्चे लोग क्विकली इस पार्ट पार्ट को भी कंप्लीट कर लो आप लोग। एट टू एफ का मतलब है ये वही केस हो जाएगा जो कॉनकेव मिरर में एट सी वाला होता है। जितना बड़ा आपका ऑब्जेक्ट रहेगा आपको वैसा ही दिखना चाहिए बच्चों। देखो मेरे साथ साथ एक रे जा रही है पैरेलल, बोलो सर ठीक है, पैरेलल रे कहाँ से जाता है? अरे फोकस से। और एक रे बोलो ऑप्टिकल सेंटर से, वो कहाँ जाएगा? बिना डिविएट हुए, है ना। तो बच्चों ऐसे कंडीशन में अपन क्या करेंगे, इसके साथ इमेज जो बनेगा वो अपन का इस तरह मिल जाएगा, इसका नाम हो जाएगा ए डैश और यहाँ हो जाएगा B dash. Again you can write A dash and B dash. तो आंसर क्या लिखोगे यहाँ पे, एट एफ। बोलो सेम साइज मिल रहा है और इमेज कैसा है, रियल। जो इंसान रियल होगा, मैंने पढ़ा रखा है, वो कैसा होगा, वर्चुअल, वर्च बोलो इन्वर्टेड होगा। यू की वैल्यू देखो कैसी आ रही है, नेगेटिव। वी कैसा आ रहा है बच्चों, अरे ऑप्टिक ऑप्टिकल सेंटर से काउंट करते हैं, जो डायरेक्शन इंसिडेंट रे का होता है उसी को देख के लिखा जाता है। ये सब बातें प्रीवियस लेक्चर में जा चुकी हैं। एफ टू एफ के बीच में रख लो ऑब्जेक्ट को, ये रहा हमारा ऑब्जेक्ट। और बताओ क्या करना चाहिए, एक लाइन पैरेलल जाएगी, बोलोगे हाँ सर, फिर कहाँ से निकल जाएगी वो, फोकस से। और एक कहाँ से जाएगा बच्चे लोग, ऑप्टिकल सेंटर से। तो आपको जो इमेज बनती मिल रही होगी ना वो बियॉन्ड टू एफ मिलती है, ये पक्की बात है, हमेशा ऐसा ही होगा। ये हो जाएगा ए डैश, ये हो जाएगा B dash, so that I can write A and B here. The purpose of explaining you people all the all the ray diagram which you already know is कि आप यू को पहचान पाओ कि सर जी यू निगेटिव बनता है और वी कैसा बनता है, पॉजिटिव। हमें मतलब नहीं है कि कहाँ बन रहा है, बस नेगेटिव पॉजिटिव से मतलब रखो। तो रियल इमेज है ना। हेलो बच्चों, ऑब्जेक्ट कैसा है, ऑब्जेक्ट सचमुच में रखा है ना, बढ़िया। तो रियल इमेज बन रही है, रियल होगी तो इन्वर्टेड होगी, पक्की बात है। और आंसर कहाँ आ रहा है, तो बोलोगे सर जी बियॉन्ड। बच्चों लोग ये फोकस वाला रीड आप लोग स्टडी कर लेना, मैं मानता हूँ आप सबको पता होगा, ये वाला इस पर ध्यान दे लो लास्ट वाले पे। अगर मेरे पास कभी किसी केस में ऑब्जेक्ट कहाँ आ जाए बच्चों, between the optical centre and focus, just by going by the rule, rule क्या कहता है हमारा कि जो पैरेलल जाएगा वो कहाँ से जाना चाहिए, बोलो और एक जाएगा ऑप्टिकल सेंटर से, तो वो कहाँ से निकल जाएगा बच्चों, ऑप्टिकल सेंटर से स्ट्रेट निकल जाएगा। ये कहानी है। आप देखो ये जो रेज हैं बच्चों, ये जो रेज हैं ये डाइवर्जिंग नेचर के हैं। किसके हैं? डाइवर्जिंग, विच मीन्स दैट आपको इनको अगर इमेज देखना है तो झूठ मूठ का पीछे की तरफ इनको ना एक्सटेंड करना होगा। Then you will see that a virtual image is forming, और ये हो गया आपका इमेज और ये हो गया आपका object. Just like right side में बच्चों एक ह्यूमन आके देखे, जो हमको नहीं बचपन में मिलता था वो लेंस हमारे कंपास बॉक्स में, जिससे अपन ए को देखते थे कॉपी पे रख के तो बड़ा सा ये मिलता था। ये इतना बेनिफिशियल है क्योंकि इसके एक तरफ ऑब्जर्वर है, मतलब एक तरफ हम लोग खुद बैठ जाते हैं, बीच में हमारा मैग्नीफायर लेंस हो जाता है, और दूसरी साइड बच्चों ऑब्जेक्ट भी आ गया और इमेज भी आ गया, विच मीन्स दैट ये कल के लेक्चर में क्या बन जाएगा, सिंपल माइक्रोस्कोप बन जाएगा जाके। यही वाला डायग्राम कॉपी करके इसको पढ़वाऊंगा मैं आपको, ठीक है। इस कंडीशन में देखो आपको जैसा ऑब्जेक्ट है बच्चों, देखो दिख रहा है वैसे ही इमेज मिल रहा है। मतलब क्या है, झूठ मूठ का बनाया है तो वर्चुअल, जो इंसान वर्चुअल होगा वो इरेक्ट भी होगा, साफ साफ दिख रहा है मैग्नीफाइड होगा। अब कितना होता है ये अपन को इसके फॉर्मूले से समझ में आ जाएगा। फॉर्मूले में अपन को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का इस्तेमाल और एफ का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। ये हो गया मैग्नीफिकेशन। उसके बाद क्या है बच्चों, on the same side of object, ये लिखना आना चाहिए अपन को, सेम साइड ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। चलो ग्राफ पढ़ लेते हैं। सो बच्चों here we have UV axis. आपको इसका क्वाड्रेंट या कोई कंडीशन याद रखनी होती है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमने अभी पीछे पढ़ के आए हैं, जहां यू आपका बच्चे लोग नेगेटिव था और वी कैसा था बच्चों आप लोगों का पॉजिटिव था, राइट और रॉन्ग? देखो ना ये, तो इसको अगर मैं प्लॉट करने जाऊं तो मुझे पहला काम ये करना चाहिए कि इसका फोकस बनाना चाहिए। तो फोकस कैसे बनेगा, अगर आप किसी Convex Lens को देख बड़े देख बस लोगे ना तो बोलोगे सर जी फोकस इसका प्लस में होता है। तो प्लस में मतलब स्ट्रेट लाइन पे पढ़ाएंगे तो एक फोकस से काम चल जाएगा, लेकिन पूरे ग्राफ पे पढ़ाएंगे तो फोकस के दो पॉइंट चाहिए। तो यू एक्सिस पे भी आगे बढ़ेंगे और आप एक फोकस बनाएंगे यहाँ पे, और वी पे भी आगे बढ़ेंगे एक फोकस बनाएंगे। ये दोनों के दोनों डिस्टेंस बच्चे ऐसे करके लिखे जाते हैं, प्लस स्मॉल एफ और यहाँ पे प्लस करके स्मॉल एफ। इन दोनों से पास होने वाली लाइन जहाँ पे भी इंटरसेक्ट करेगी ना, वो आपका जैकपॉट लाइन होगा। ये देखो यहाँ से ये लाइन और ये वाली लाइन जहाँ से भी इंटरसेक्ट करेगा ना, ये जहाँ ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं बच्चे लोग, ये जो पार्ट होगा ये आपका फोकस कहलाएगा। मैं लिखता हूँ बड़ा सा एफ, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, प्लस एफ और प्लस एफ। आपको इसके आसपास ही डायग्राम बनाना है। चलते हैं डायग्राम्स की तरफ, पीछे वापस, है ना, रिकॉल करते हैं। सबसे पहला डायग्राम क्या बनाया था मैंने, ये देखो एट इन्फिनिटी वाला। इसमें यू कैसा होगा, तो बोलोगे सर माइनस इन्फिनिटी। वी कैसा होगा, बोलोगे सर प्लस का एफ। राइट और रॉन्ग स्टूडेंट्स? इसका सीधा मतलब है बच्चे लोग, ये ग्राफ यहाँ कहीं से शुरू होगा, हम ये मान के चलेंगे कि यू कितना है माइनस का इन्फिनिटी और वी कैसा है बच्चे लोग प्लस एफ। कोई दिक्कत, टच मत करना ऊपर, ऐसे करके आगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, यहाँ कहीं आएगा ये।
ऑप्टिकल सेंटर पे अगर अपन रख दें किसी ऑब्जेक्ट को तो बनता ही नहीं है वो सॉल्व। इसके बाद क्या करना है ये अपन को, ये अपन को पूछना है बच्चे लोगों से, ठीक है। सभी को क्वाड्रेंट्स दिख रहे होंगे बच्चों। सबसे बड़ी बात ये, ये चीज़ समझो, यू कहाँ बना है नेगेटिव पे, वी का बना है एफ पे। पास लेके आते जाओगे तो फॉर्मूला कौन सा होता है, one by V minus one by U बराबर वन बाय एफ, मतलब रेसिप्रोकल्स के फॉर्म में बात हो रही है, इसलिए ग्राफ आपका ये बेंड कर रहा है कर्व की तरह। ऑप्टिकल सेंटर पे कोई बात नहीं होती तो बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बोला आपने, ऑप्टिकल सेंटर पे अगर ऑब्जेक्ट को रख देंगे इमेज नहीं बनेगी। इसके बाद क्या होगा ये आपको मुझे बताना है। इसके बाद वाली कंडीशन मैंने आपको सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म में यहाँ बताई है। देखो इसको, देखो ढंग से, यू कैसा होना चाहिए बच्चों, UV Graph देख लो Convex Lens का फटाफट सब लोग। सबसे पहली बात क्या पढ़ाई थी आप लोगों को, हाँ बोलो। हम्म, देखो ध्यान से देखो बच्चों, ये वी बना हुआ है और ये यू बना हुआ है, तो इसका मतलब है यहाँ कहीं पे नेगेटिव का यू होगा और ऊपर प्लस का वी कर लेते हैं और यहाँ पे बच्चों माइनस का वी कर लेते हैं। सॉरी ये जगह यहाँ आई है ना, माइनस का वी कर लेते हैं। ध्यान दो, सबसे पहला डायग्राम मैंने बनाया था, यू कहाँ था बच्चों हमारा माइनस का इन्फिनिटी और वी कहाँ पे था बोलो प्लस का एफ। समझ में आया ये वाला पार्ट। ऑब्जेक्ट कहाँ होता है बोलो एट इन्फिनिटी वाला। तो देखो ये जो ग्राफ शुरू कर रहे हैं पर इन्फिनिटी शुरू कर रहे हैं, उसके बाद अगर मैं आपको बैक साइड जाके और पढ़ाने की ट्राई करूँ तो जैसे जैसे आपका देखो जैसे जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास आ रहा है वैसे से जो इमेज बन रही है वो दूर बनती जा रही है। मतलब अब जो भी इमेज बनेगी वो फोकस से बड़ी बन रही है। तो फोकस से बड़ी बनने का क्या मतलब होता है, तो बोलोगे सर जी ये नीचे आने की बजाय यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा। कब तक ऐसा होगा? जब तक आप यहाँ कहीं लेंस लगा हुआ है आपका, इस लेंस का ये फोकस पॉइंट है, इस लेंस के फोकस के पहले आप रहते हो तो आपको इमेज कैसी मिलेगी बोलो, रियल इमेज मिल रही है। डाउट है? वी कैसा है बच्चों पॉजिटिव, यू कैसा है नेगेटिव। इट मीन्स दैट जब आप फोकस तक पहुंचोगे ऑब्जेक्ट को लेके, है ना, आपको याद होगा बच्चों ऑब्जेक्ट जब हमारा फोकस पे आया तो इमेज कहाँ दिखती है बोलो, जब ऑब्जेक्ट फोकस पे रहता है टेंथ क्लास से बोलो इमेज कहाँ मिलती है, infinity. Now students quickly understand what is the UV graph for convex lens. ध्यान देना सबके सब, UV Graph क्या पढ़ा रहा हूं मैं, convex lens. Tell me the first condition जो आपने एनकाउंटर करी।
यू कितना था? इन्फिनिटी। वी कितना आया था? फोकस। ठीक है बच्चों, object was at infinity, image is at focus. इतनी सी बात है, हमको ये प्लॉट करनी है। तो ग्राफ कैसे बनता है यहाँ पे ध्यान दें सारे, सारे के सारे बच्चे। सेंटर पॉइंट पे मैं ऑप्टिकल सेंटर बनाता हूँ। ये इमेजिनेशन के लिए लेंस यहाँ लगा हुआ है। एक तरफ बच्चों यू जाता है प्लस का, तो पीछे कैसा हो जाएगा? यू हो जाएगा माइनस का। एक तरफ क्या आएगा बच्चों? वी होगा प्लस का, और एक बार क्या हो जाएगा? वी हो जाएगा आपका माइनस का। इज दिस क्लियर सबको? V stands for image और ये हो गया ऑब्जेक्ट। तो बच्चों अगर इसको प्रिंसिपल एक्सिस की तरह ट्रीट करोगे तो एक ना एक जगह इसका फोकस का लाइन तो आएगा ही ना। तो उसी लाइन को ऐसे रख करके अपन क्या करेंगे, ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इमेजिनेशन में। जब तक ऑब्जेक्ट इसके पीछे रहेगा, ध्यान रखना, जब तक इसके पीछे रहेगा ऑब्जेक्ट तो आपका ऑब्जेक्ट कैसा रहेगा बोलो? रियल। इमेज कैसी रहेगी बोलो बच्चों? रियल। जो हमारे सारे डायग्राम थे, सारे डायग्राम बने ना, देखो ये वाले सारे डायग्राम। ऑब्जेक्ट कैसा है बोलो डायग्राम देख के? रियल। इमेज कैसा है बोलो? रियल। समझ में आया बच्चों यहाँ तक? As soon as you pass your focus, ये फोकस का पॉइंट है, तो माइनस का एक मैं लिख लेता हूँ। ये प्रिंसिपल फोकस नहीं है, वो एक्सिस वाला फोकस है। इसको पास करते हो ना तो ऑब्जेक्ट तो सचमुच में पास होता है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट तो बच्चों आपका रियल ही आएगा, बट इमेज बेचारी क्या हो जाएगी बोलो? वर्चुअल। ये समझे सब लोग? इमेज क्या हो जाएगी? वर्चुअल। ये वो वाला कंडीशन है जब आपका ऑब्जेक्ट इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कहीं लाई करता है। क्या होता है ऐसे पॉइंट पे जरा बताना, तो बोलोगे सर अभी कराया था आपने ये वाला केस, दिख रहा है क्या? ऑब्जेक्ट कैसा है? नेगेटिव। इमेज कैसा है? नेगेटिव। यही दो बातें वहाँ लिख देता हूँ तो अपना और अच्छा हो जाएगा। तो ऑब्जेक्ट नेगेटिव और नेगेटिव में इमेज, यहाँ पे क्या है? ऑब्जेक्ट नेगेटिव और प्लस में इमेज। बच्चों इसको प्लॉट करना है और इसको प्लॉट करना है और टेंथ क्लास को ध्यान में रखना है। इतना ध्यान हो जाएगा अपन से? तो बोलोगे हाँ हो जाएगा सर। अब कॉन्वेक्स का जो फोकस होता है वो होता है पॉजिटिव का फोकस। कैसा होता है बच्चों? कॉन्वेक्स का फोकस हमारा हाँ पॉजिटिव नेचर का होता है। So you can just say that कि सर कॉन्वेक्स का फोकस तो प्लस में आता है, उसका हम क्या करेंगे? तो यहाँ देखते रहिए, बस अपना आंसर मिल जाएगा। मेरे पास क्या है, सबसे पहला काम मुझे क्या करना चाहिए, हमें ना बच्चों एक एफ को ड्रॉ कर लेते हैं। ये रहा अपना एफ, देखो इस तरह से है ना। अब फर्स्ट डायग्राम मुझे बताओ जहाँ पे ऑब्जेक्ट जो आपका था, ऑब्जेक्ट कितना था? माइनस इन्फिनिटी। वी कहाँ पे था बच्चों? प्लस का एफ। किस किस को याद है ये? टेंथ। ये लाइन अप्रोक्सीमेशन फोकस शो कर रही है वी की एक्सिस पे, ये वाले पॉइंट पे फोकस शो कर रही है, ठीक है।
क्या शो कर रही है बेटा? फोकस। उस लाइन से शुरू करेंगे ग्राफ। फोकस इसलिए बेटा यहाँ देखो ना, लेंस के दोनों साइड फोकस होता है, इसलिए बच्चे बहुत कंफ्यूज, ये फोकस और ये फोकस। तो मैं एक U axis two F double focus पे हो जाएगा, उससे थोड़ा ऊपर बनेगा, वो नहीं ड्रॉ करते हैं। वो ड्रॉ करना होगा तो यहाँ से एक लाइन ऐसे बनने लग जाएगी, ऐसे करके, तो डायग्राम बहुत कंफ्यूज मारेगा आपको। ठीक है, एक फोकस बना काम कर सकते हैं अपन। कोई डाउट बेटा? जतिन, माधव, बच्चों नो, गुड गुड जॉब। यहाँ देखो, now everybody look look at me बच्चों, ये फर्स्ट केस है, यू बराबर क्या है मेरा? इन्फिनिटी, और v बराबर क्या है? फोकस। तो इमेजिन ये करना है कि ऑब्जेक्ट तुम्हारा एक्स एक्सिस से बहुत दूर रखा है और इमेज तुम्हारा वाई एक्सिस पे एफ पे रखा है। यही तो कहानी है अपनी। दो दो फोकस वहाँ बनवाए थे ना मैंने, वो यहाँ बने। तो जहाँ पर ये पॉइंट आएगा तो यहाँ कहीं से शुरू होगा पॉइंट। देखो मेरे मार्कर को देखो, है ना, ये इस, इस वाले पॉइंट से शुरू होगा वो यहाँ कहीं से। ठीक है, अब आपने जब डायग्राम, पहला डायग्राम आज का पढ़ा, सबसे पहला डायग्राम, इसमें क्या था? आप ऑब्जेक्ट को लेके पास आ रहे हो तो इमेज पास आ रही है, दूर जा रही है? जल्दी बोलो। यहाँ से तो बच्चे लोग यहाँ से शुरू करना है। यू हमारा नेगेटिव है, इन्फिनिटी, we अपना फोकस है। इसको लेके धीरे धीरे करके ऐसे आगे बढ़ेंगे और यहाँ तक पहुँचेंगे। लास्ट जो पॉइंट है उसको कैसे डिस्क्राइब करोगे? यू एक्सिस पे कहाँ पे है वो? तो बोलोगे सर माइनस एफ पे है। और वी एक्सिस पे कहाँ पर है? तो बोलोगे सर प्लस का इन्फिनिटी पे है। कहाँ पर है वो? प्लस का इन्फिनिटी। ये दोनों के दोनों केस अपन ने टेंथ में रे डायग्राम में पढ़े हैं। ये वाले केस में ऑब्जेक्ट कहाँ पे होता है? तो बोलोगे सर जी ये एट इन्फिनिटी वाला डायग्राम है, और ये वाला कौन सा है? एट फोकस वाला डायग्राम है। Am I clear to everybody in the class? हाँ ना बोल दो एक बार।